Welcome to the class students. Last class में हमने keyboarding skills के बारे में पढ़ा था। Keyboarding skills क्या होते हैं, मतलब बेसिकली हमने कवर किया था कि कीबोर्ड पे आप टाइप कैसे करते हो और कीबोर्ड के ऊपर कौन-कौन सी कीज़ होती हैं जिनकी हेल्प से आप अच्छे से टाइप कर सकते हो। उसी के कंटिन्यूएशन में हम चल रहे थे कि हमने कर्सर के बारे में पढ़ा था, हमने जो भी कीज़ होती हैं उनके बारे में पढ़ा था, स्पेस हमें कैसे देना है, किसी कैरेक्टर को डिलीट कैसे करना है उसके बारे में पढ़ा था। तो उसी के कंटिन्यूएशन में अगला टॉपिक है हमारा guide for typing. Guide for typing का मतलब क्या होता है? The cursor key basically serve the purpose of guide for typing. They can be used to move the position of the cursor. The cursor is small downwards line that flickers in the sentence while typing. अब कोई भी पेज अगर आपके पास खुला होता है किसी सॉफ्टवेयर में या वर्ड प्रोसेसिंग एप्लीकेशन के ऊपर, तो आपको कैसे पता चलेगा कि आपने टाइप कहाँ से स्टार्ट करना है? हमें पता चलता है जहां पर कर्सर ब्लिंक हो रहा होता है, that means कि हमें यहाँ से टाइप करना स्टार्ट करना है। आप कर्सर को अपनी आ, अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग कहीं पर भी मूव कर सकते हो, जहां से भी आपको टाइप करना सूटेबल लगता हो। तो बेसिकली जो टाइपिंग की जो गाइड होती है वो क्या होती है, जहां आपका कर्सर होगा वहीं से ही आपको टाइप करना है। You can move the position of the cursor by clicking the position with the mouse. आप माउस की हेल्प से जहां पर भी आपको वो कर्सर को मूव कराना है आप वहां उसको मूव करा सकते हो। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा पॉइंटिंग डिवाइस। अब देखिए, सिर्फ और सिर्फ हमारा टाइप करने से ही काम नहीं चलता है, कई बार हमें कुछ कुछ ऑप्शंस पे क्लिक करना पड़ता है। फॉर एग्जांपल मेरे को प्रिंट निकालना है तो मुझे यहाँ क्लिक करना पड़ेगा, मुझे कुछ सर्च करना है, टेक्स्ट फाइंड करना है तो यहाँ क्लिक करना पड़ेगा, ये होम टैब है या फाइल मेन्यू है, सेव करना है कुछ भी, तो आपको उसके लिए क्या जरूरत पड़ती है। आप ये देख रहे हो, जैसे ही मैं यहाँ जाती हूँ तो ये एरो बन जाता है, तो दिस इज कॉल्ड पॉइंटर। अब ये पॉइंटर किसका होता है? ये पॉइंटर होता है आपके माउस का। तो पॉइंटिंग डिवाइस क्या होती है आपकी? माउस को हम पॉइंटिंग डिवाइस बोलते हैं, जो कि आपके चीज़ों को सिलेक्ट करने में, ऑप्शंस को ओपन करने में, ऑप्शंस पे क्लिक करने में हेल्प करता है। माउस आप सभी बच्चों ने देखा भी होगा कि माउस कैसा होता है। देखिए ये पिक्चर है माउस की नीचे दी हुई है। अब माउस की डेफिनेशन क्या है यहाँ पर? Mouse is a pointing device used to point out a particular place on the screen and select the select to perform one or more action. अब आपको अगर एक पर्टिकुलर एक्शन परफॉर्म करना है, फॉर एग्जांपल यहाँ मेरे को यहाँ क्लिक करना है, मैंने यहाँ क्लिक किया, ऐसे ऑप्शन आ जाएगा। कुछ भी अगर आपको ऑप्शन ओपन करना है तो उसके लिए हम क्या यूज करते हैं, माउस यूज करते हैं। ठीक है, तो ये सिलेक्शन मतलब सिलेक्ट करने के लिए, किसी पर्टिकुलर ऑप्शन पे क्लिक करने के लिए या उसको हम ओपन करने के लिए यूज करते हैं। It can be used to select menu, commands, resize window, select, uh, selecting actions and screen icons etcetera.
A mouse primarily comprises of the three parts. एक माउस के तीन पार्ट होते हैं, वो पार्ट कौन कौन से हैं? लेफ्ट बटन होता है, राइट बटन होता है और स्क्रॉल व्हील होता है बीच में, या स्क्रॉल बटन जिसको हम बोलते हैं। तीन पार्ट हैं, लेफ्ट, राइट और सेंटर में होता है स्क्रॉल बटन, जिसकी हेल्प से आप पेज पे स्क्रॉल कर सकते हो, ऊपर या नीचे हम किसी भी पेज के ऊपर जा सकते हैं। अब लेफ्ट बटन और राइट बटन का क्या फंक्शन होता है? सबसे पहले तो आपको माउस की प्लेसमेंट पता होनी चाहिए कि माउस को आपको कैसे होल्ड करना है। जब भी आप माउस को पकड़ते हो तो आप put the right hand on mouse, आपको सीधे हाथ से माउस पकड़ना होता है और जो आपकी इंडेक्स फिंगर होती है वो आपके लेफ्ट बटन पे जाती है और जो मिडल फिंगर होती है वो आपके राइट बटन के ऊपर जाती है। इस तरीके से आपको माउस को पकड़ना होता है। ये देखिए पिक्चर में भी आपको शो किया हुआ है कि कैसे आपको माउस होल्ड करना है, ठीक है। अब लेफ्ट क्लिक और राइट क्लिक दोनों के अपने अलग अलग फंक्शन होते हैं, जो कि अभी हम आगे डिस्कस करने वाले हैं कि लेफ्ट बटन का क्या मतलब होता है और राइट बटन का क्या मतलब होता है। माउस पॉइंटर, माउस पॉइंटर ये एरो है, ये देखिए ये एरो आपको दिख रहा है ना, दिस इज कॉल्ड पॉइंटर. जैसे ये ब्लैक कलर का एरो अगर आपको दिख रहा होगा तो ये माउस पॉइंटर कहलाता है। The mouse pointer allow to point on screen, the pointer changes as shown below. The mouse pointer will appear as you move move the mouse around the screen. Obvious है, जैसे जैसे हम माउस को मूव करते हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर, वो माउस जो है पॉइंटर जो है वहां पर मूव होता रहता होता है। These are the some position कि कैसे आपको माउस को होल्ड करना है। ये इनकरेक्ट है क्योंकि इसमें देखिए आपका जो रिस्ट है वो बिल्कुल टच हो रहा है, ये भी इनकरेक्ट है, ये भी this is also this is also incorrect. तो राइट पोजीशन क्या है आपकी माउस को होल्ड करने की, ये जिसके अंदर आपका हैंड जो है वो बिल्कुल स्ट्रेट रहे, आपको ना नीचे डाउनवर्ड मोड़ना है ना अपवर्ड मोड़ना है। You need to keep your hand straight, in straight position आपको रखना है, तभी जाके आप माउस को अच्छे से होल्ड कर पाएंगे। अब माउस से हम ऑपरेशंस क्या क्या परफॉर्म कर सकते हैं, ये अभी हमने ऊपर डिस्कस किए ही हैं कि हम क्या क्या ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। माउस ऑपरेशंस बेसिकली माउस से हम सिलेक्ट करते हैं किसी चीज़ को ओपन करने के लिए हम क्लिक करते हैं और लेफ्ट क्लिक और राइट क्लिक होता है। लेफ्ट क्लिक बेसिकली किसी भी चीज़ पे को जब आपको क्लिक करना होता है तो आप लेफ्ट से करते हो, और जब आपको किसी पर्टिकुलर ऑप्शन के या किसी पर्टिकुलर आइकन के ज़्यादा ऑप्शंस पे जाना होता है तो हम राइट क्लिक करते हैं। Whenever you click the right button एक मेन्यू ओपन हो जाता है जहां से आप दूसरी प्रॉपर्टीज पे भी आप क्लिक कर सकते हो। All mouse need do not use in a same mechanical operation but all of them accomplish the same task. कुछ माउस के डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स होते हैं बट काम सबका एक ही होता है, अलग अलग तरीके के माउस होते हैं। जैसे कुछ माउस जो होते हैं उनमें नीचे ट्रैकिंग बॉल लगा हुआ होता है, ठीक है, एक बॉल होती है जिसकी हेल्प से वो जो माउस है वो मूव करता है और उसका पॉइंटर मूव करता है। कुछ जो माउस होते हैं उनके अंदर आपकी लाइट बीम लगी हुई होती है जो कि मोशन को डिटेक्ट करने में हेल्प करती है। और जैसे अगर आपने लैपटॉप्स वगैरह पे देखा होगा तो एक फ्लैट सरफेस दिया होता है जहां पर आप अपनी फिंगर मूव करते हो इस तरीके से, ठीक है, फिंगर मूव करते हो और उसी के साथ साथ आपका माउस जो है वो मूव होता रहता है। तो बेसिकली माउस के जो टाइप्स हैं वो अलग अलग हैं, as per the machine requirement वो आपके चेंज हो जाते हैं, बट बेसिक ऑपरेशन जो है वो माउस के आपके सेम ही रहते हैं। ये देखिए, using the left button of mouse for different operation like selection, dragging, moving and pasting can be done. यही मैंने अभी आपको बताया था। और राइट बटन से हम क्या कर सकते हैं, we can open the context menu for the item if it is applicable, if it is applicable. Context menu मतलब वही कि जो भी उसके फर्दर ऑप्शन होंगे आप उनको ओपन कर सकते हो। Now these are the different actions which we can perform on with the help of mouse. Click कर सकते हैं और लेफ्ट क्लिक कर सकते हैं, डबल क्लिक करते हो तो वो प्रोग्राम आपका या वो आइकन आपका एक्टिव हो जाता है और ओपन हो जाता है। राइट क्लिक करते हैं तो और फर्दर ऑप्शंस आ जाते हैं जहां से आप सिलेक्ट कर सकते हो। ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो, किसी चीज को आप ड्रैग कर सकते हो और कहीं पर ड्रॉप कर सकते हो। स्क्रॉल कर सकते हैं हम <coughs> स्क्रॉल कर सकते हैं हम माउस को अपनी स्क्रीन के ऊपर अपवर्ड एंड डाउनवर्ड, जो भी पेज की डायरेक्शन है आपकी, ऊपर नीचे आप पेज को स्क्रॉल करा सकते हो। एंड ब्लॉकिंग कर सकते हैं। Blocking mean select, again select करना है कि आप एक एक पर्टिकुलर पॉइंट पे आप अपने माउस को क्लिक करके पुट कर लो, मतलब कर्सर को, और फिर आप उसको नीचे तक ड्रैग करके ले आओ और लाकर आप ऐसे छोड़ दो। This is called blocking. ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक है हमारा टाइपिंग एर्गोनॉमिक्स। इनका मतलब होता है कि बेसिकली what are the different requirement a person should have while typing, कि एक इंसान मतलब एक पर्सन को टाइप करते हुए किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, किन किन चीज़ों की रिक्वायरमेंट है ताकि उसका जो टाइपिंग है वो फ्रूटफुल तरीके से हो सके। तो सबसे पहले इसके अंदर बात करते हैं हम सिटिंग पोस्चर की, कि आपको बैठना कैसे है। While operating the computer keyboard sit straight, आपको सीधे बैठना है, slightly bend your neck forward, आगे की तरफ अपनी थोड़ी सी गर्दन झुकाइए और अपने कंफर्ट के हिसाब से बैठिए। देखिए नीचे आपको ये पूरा डायग्राम बताया हुआ है कि किस तरीके से आपकी पोजीशन होनी चाहिए। ये देखिए सीधे बैठे हैं, कंफर्टेबल सिटिंग चेयर होनी चाहिए आपकी, और आपका जो फिंगर, जो कीबोर्ड है और जो माउस है एक, एक पर्टिकुलर एंगल के ऊपर होना चाहिए। जो टेबल टॉप की जो आपकी हाइट है जहाँ पे आपने अपने मॉनिटर को प्लेस किया है उसकी भी हाइट स्पेसिफिक होनी चाहिए। जो आपके लेग्स हैं, फीट हैं, वो आपके फ्लोर के ऊपर अच्छे से रेस्ट करने चाहिए। और जो सीट है और जो आपके बाकी जो आपके बीच में जो लेग्स हैं उसके बीच का जो स्पेस है वो थोड़ा सा होना चाहिए कंफर्टेबल, दो तीन फिंगर्स का स्पेस वहां पर होना ज़रूरी है।
ठीक है। और जब आप बैठते हैं तो आपकी जो बैक है that should be at 90 degree angle, आपकी बैक जो है वो 90 डिग्री के एंगल के ऊपर होनी चाहिए। तो ये एक कंफर्टेबल पोजीशन है। अब हाथ आपके कैसे होने चाहिए, पोजीशन ऑफ हैंड्स, ये देखिए, ये देखिए ये रॉन्ग पोस्चर है। आप कंफर्टेबल इतना भी मत बैठ जाओ कि आप बिल्कुल पीछे गिर जाओ, आपकी आईज पे स्ट्रेन पड़े लैपटॉप के ऊपर देखने के लिए। और ये है बिल्कुल राइट पोजीशन। देखिए आप यहाँ पर 90 डिग्री के एंगल पे ये है, 60 डिग्री का एंगल कम से कम होना चाहिए आपका मॉनिटर के ऊपर, आपके स्क्रीन और स्क्रीन के ऊपर। और जो डिफरेंस है स्क्रीन का और आपकी आईज के बीच का वो that should be 50 to 80 centimetres. 50 to 80 centimetres जो है वो दूर होने ज़रूरी है, नहीं तो आपकी आईज के ऊपर स्ट्रेन पड़ेगा। और जो कीबोर्ड का जो प्लेसमेंट है और जो मॉनिटर का प्लेसमेंट है वो भी इस तरीके से होना चाहिए ताकि आपका हैंड, ये देखिए बिल्कुल स्ट्रेट जा रहा है तो हैंड आपका स्ट्रेट रहे, बहुत ज़्यादा स्ट्रेन आपके रिस्ट के ऊपर ना पड़े। ये देखिए इसका नीचे कुछ एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है, वो हम डिस्कस कर लेते हैं। मॉनिटर प्लेसमेंट आपका कहाँ होना चाहिए, 60 टू 65 सेंटीमीटर पे होना चाहिए और 17 इंच का कम से कम आपका स्क्रीन होना चाहिए साइज, तभी वो कंफर्टेबल होता है। सेकंड है आपका माउस और कीबोर्ड प्लेसमेंट आपका एटलीस्ट उनके बीच का जो डिस्टेंस है that should be 20 centimetre, ताकि आप अच्छे से माउस के ऑपरेशंस को परफॉर्म कर सको और कीबोर्ड को आप अच्छे से यूज कर सको। Next is chair and table placement. Chair table placement optimum health height पे होना चाहिए। ये बेसिकली जो थोड़े से टॉल लोग होते हैं वो अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेते हैं, बट नॉर्मली आप देखो तो नॉर्मल आपका जो हाइट है वो अपने कंफर्ट के अकॉर्डिंग आपको देखना चाहिए। नेक्स्ट है आपका placement of matter to be type, कि जो भी आपको टाइप करना है वो आपके लेफ्ट या राइट साइड के ऊपर आपको होना चाहिए पता कि basically what do you want to type, वो भी आपके पास हैंडी होना चाहिए। ऐसा ना हो कि आप काम करने बैठ जाओ और आपको फिर वो लेने में या उसमें से देखने में प्रॉब्लम हो। अब position of fingers on keyboard, fingers की पोजीशन कैसे होनी चाहिए। As typing is equivalent to pen and pencil nowadays, mastery of computer keyboard has become obvious. Obvious है कि टाइपिंग क्योंकि आजकल सभी को ही करनी पड़ती है, तो हमें अपनी कीज का जो प्लेसमेंट है, अपनी जो फिंगर्स का जो प्लेसमेंट है कीबोर्ड के ऊपर कैसे करना चाहिए, इसके बारे में है। तो इसके बारे में हम अगले सेशन के अंदर डिटेल में पढ़ेंगे कि how we should allocate our keys on keyboard, कि ताकि हमारी जो कीज है वो होम रो के होम रो को सेंस कर पाएँ। और क्योंकि होम रो मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था लास्ट क्लास में कि ये जो मेन रो होती है ये होम रो होती है, यहाँ पर आपको अपनी कीज को रखना, की प्लेसमेंट सीखना आना चाहिए, तभी आप इन्हीं फिंगर्स की हेल्प से ऊपर वाली रो में और इन्हीं फिंगर्स की हेल्प से नीचे वाली रो में भी आप टाइप कर पाओगे। तो चलिए कोई बात नहीं, इसके बारे में हम नेक्स्ट सेशन में बात करेंगे, डिटेल में सीखेंगे कि हम कैसे प्लेसमेंट करना चाहिए, कौन सी फिंगर से कौन सी की को प्रेस करना चाहिए। तब तक के लिए आप ये वाला चैप्टर जितना मैंने अभी आपको पढ़ाया है इसको आप एक बारी दोबारा से गो थ्रू कीजिए और इससे पहले वाला वीडियो भी देखिए और जो भी इसके बीच के असाइनमेंट्स के क्वेश्चंस हैं वो आप साइड बाय साइड करते रहिए। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।